Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi standard fourth. बच्चों, पिछले वीडियो में मैं आप लोगों को आपके पाठ्य पुस्तक मकरंद से पाठ चौदह, जिसका शीर्षक था Rashtriy Pakshi Mor, कहानी को पढ़ाई थी, जिसमें हम लोग आधा कहानी ही मोर के बारे में जाने थे। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से कहानी को आगे बढ़ाती हूँ मोर के बारे में, और जानकारी हम लोग प्राप्त करते हैं कि ए, मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है और मोर की कितनी प्रजातियां हैं, ये सब हमने जाना था पिछले वीडियो में। आ, उसके बाद आज हम मोर के बारे में और जानकारी हासिल करेंगे कि मोर की ऊंचाई कितनी होती है, मोर का वजन क्या होता है। तो हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कहानी को आज पूरा करेंगे, Rashtriy Pakshi Mor. तो बच्चों, अब तक आपने जो कहानी पढ़ा उसमें जाना कि मोर की तीन प्रजातियां होती हैं। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। मोर छोटे समूहों में रहते हैं, जिसमें कि एक नर नर और तीन से तीन या चार मादाएं उनके साथ रहती हैं। अलग-अलग नर या मादा मोर जो होते हैं वह अलग-अलग भी अपना समूह बनाकर रहते हैं। तो आगे हम लोग इस कहानी को पढ़ते हैं बच्चों कि नर को मोर और मादा को मोरनी कहते हैं। आमतौर पर पक्षियों में मादा और नर की पहचान आसान नहीं होती, लेकिन मोर के मामले में यह बिल्कुल सरल है। सुंदर पंखों वाला मोर होता है। तो बच्चों, पक्षियों को पहचानने में अक्सर हमें दिक्कतें आती हैं कि कौन सा पक्षी नर है या कौन सा पक्षी मादा है, नहीं पहचान पाते हैं। किंतु मोर और मोरनी को पहचानने में हमें दिक्कत महसूस नहीं होती है, क्योंकि मोर का पंख बहुत खूबसूरत होता है, मोरनी के पंख सुंदर नहीं होते हैं। मोर की लंबाई लगभग 110 सेंटीमीटर होती है। शरीर का रंग नीला, पूंछ की लंबाई लगभग 115 सेंटीमीटर होता है। बच्चों, पूंछ में 150 से अधिक पंख होते हैं। पंखों पर नीले, हरे और सुनहरे रंग के आंखों के आकार के गोले होते हैं। आप देखे होंगे मोर का पंख, आप जरूर देखे होंगे बच्चों, तो आपको दिखा होगा कि मोर का पंख जो होता है, मोर के का पंख नीले, हरे और सुनहरे रंगों के होते हैं, उसमें आंखों के आकार के गोले बने होते हैं। इन आकारों को ही पहेली में पैसा कहा जाता है।
कि मोर के पंखों में जिसकी दुम पर पैसा। आप पहले सुनाया गया था ना कि एक जानवर ऐसा जिसकी दुम पर पैसा। तो इस पहेली में पैसा जो कहा गया था वह मोर के पंखों पर जो आँखों के आकार बने होते हैं उसी को कहा गया था। नर के सिर पर कलगी होती है। इसकी गर्दन और छाती गहरे चमकीले नीले रंग की होती है बच्चों। पूंछ के पंखों के अलावा उड़ने में सहायता करने वाले पंख अलग से होते हैं। पूंछ के ये सुंदर पंख स्वाभाविक रूप से अपने आप गिरते रहते हैं। मोरनी का आकार बच्चों मोर से छोटा होता है। इसकी लंबाई लगभग पचासी सेंटीमीटर तक होती है। गले और छाती का रंग हल्का भूरा होता है। मोरनी की कलगी एवं दुम भी छोटी होती है। इसके गले यानी कि मोरनी के गले के निचले भाग में हरे रंग की एक धारी होती है। यह धारी ही एक तरह से मोरनी की पहचान होती है। मोर और मोरनी को पहचानने में इसके गले में के निचले हिस्से में जो एक आ, हरे रंग की धारी होती है, हम उसी से मोरनी को पहचान सकते हैं। पहचानने में हमें आसानी मिलती है। बच्चों, मोरनी अंडे देने के लिए किसी झाड़ी के भीतर थोड़ी सी जमीन खोदकर सूखी पत्तियां, टहनियां आदियों से एक घोंसला बनाती हैं। मोरनी जो है जब अंडे अंडा देने देने वाली होती है तो वह मिट्टी को खोदती है और उसमें सूखे सूखी हुई पत्तियों, सूखे हुए टहनियों को लाकर वहाँ पर रख के और उसका घोंसला बनाती है और उसमें वह अंडा देती है। घने जंगलों में रहने वाले मोर वृक्षों की शाखाओं पर घोंसला बनाते हैं। मोरनी एक बार में चार से पाँच अंडे देती हैं। अंडों पर बैठकर अपने शरीर की गर्मी से उन्हें सेती हैं। लगभग एक माह में अंडों से बच्चे निकल आते हैं। बच्चों, मोर सब कुछ खाता है। विभिन्न प्रकार के बीज, अनाज, फल, फूल के अलावा यह चूहे, छिपकली, कीड़े मकोड़े बड़े स्वाद से खाता है। बच्चों, मोर की पिकू पिकू की आवाज़ और उसका सुंदर नृत्य सबसे बड़ा आकर्षण है। सामान्यतः मोर मोरनी को आकर्षित करने के लिए नृत्य करता है। नृत्य के समय कभी यह मोरनी को आकर्षित करने, मोर नृत्य क्यों करता है? मोरनी को आकर्षित करने के लिए मोर नृत्य करता है और वह कभी-कभी पंखों को हिलाकर तो कभी पूरे शरीर को हिलाकर पंखों को एक तरह से खरखराता है।
दिन के समय इसे पेड़ पर बैठे हुए देखा जा सकता है। कहते हैं कि मोर भोजन और निवास के संबंध में अपने नियमों का कठोरता से पालन करता है। बच्चों, सुबह यह जल्दी ही नींद से उठ जाता है। यह सुबह शाम ही भोजन करता है। इसके रहने, सोने, धूप सेकने तथा घूमने फिरने के स्थान भी निश्चित होते हैं। मतलब मोर जो है उसकी दिनचर्या एकदम फिक्स होती है और उसका पालन भी वह कठोरता से करता है। सुबह जल्दी उठना, सुबह शाम भोजन करना, धूप में रहना, धूप सेकना और समय पर सोना, ये सब उस, उसके दिनचर्या में शामिल रहती है और वह उसका पालन कठोरता से करता है। तो हमें भी अपने दिनचर्या का पालन भी कठोरता से करना चाहिए। हमें भी एक नियम बनाना चाहिए अपने जीवन को जीने के लिए और उसी पर हमें अमल भी करना चाहिए बच्चों। तो यह थी हमारे Rashtriy Pakshi Mor के बारे में छोटी सी जानकारी। तुम मोर के बारे में क्या जानते हो? क्या तुम्हारे घर के आसपास मोर मिलता है? इन सब चीज़ों का अब तुम अवलोकन कर सकते हो, उसके बारे में जानकारी और भी चीज़ों से तुम प्राप्त कर सकते हो बच्चों। तो आज ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है बच्चों। अगले वीडियो में हम लोग इसके प्रश्न उत्तर को देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।